साथ संगत प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है जीवन का बोझ। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, पुरानी बात है। एक बार एक संत ने अपने दो भक्तों को बुलाया और कहा कि आप दोनों को यहाँ से पचास कोस जाना है। एक भक्त को एक बोरी खाने के सामान से भर कर दी और कहा, जो लायक मिले उसे देते जाना। और अपने दूसरे भगत को खाली बोरी दी और उसको कहा कि रास्ते में जो भी अच्छा मिले उसे बोरी में भर कर ले जाना। दोनों भगत निकल पड़े। जिसके कंधे पर सामान था वो धीरे चल पा रहा था और खाली बोरी वाला भक्त आराम से जा रहा था। थोड़ी दूरी के बाद खाली बोरी वाले भगत को एक सोने की ईंट मिली तो उसने वो ईंट उठाकर बोरी में डाल ली। थोड़ी दूर चला, उसे फिर ईंट मिली, उसने वो भी उठा ली। जैसे जैसे वो चलता गया उसे सोना मिलता गया और वो अपनी खाली बोरी में सोना भरता हुआ चल रहा था, जिसकी वजह से उसकी बोरी का वजन बढ़ता गया और उस भगत का चलना मुश्किल होता गया, उसे सांस भी चढ़ने लग गई। अब तो उसके लिए एक एक कदम आगे बढ़ाना मुश्किल होता गया। और दूसरा भगत जैसे जैसे चलता गया तो उसे रास्ते में जो भी मिलता वो उसको अपनी बोरी में से खाने का कुछ सामान देता गया, तो धीरे धीरे उसकी बोरी का वजन कम होता गया और उसका चलना आसान होता गया। जो बांटता गया उसका मंजिल तक पहुंचना आसान होता गया और जो इकट्ठा करता रहा उसने तो रास्ते में ही दम तोड़ दिया। साध संगत जी, दिल से सोचना कि हमने जीवन में क्या बांटा और क्या इकट्ठा किया। अगर ये बात हमारी समझ में आ गई तो हमारी मंजिल तक पहुंचना हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। साध संगत जी, दक्षिणेश्वर के मंदिर निर्माण के समय तीन श्रमिक धूप में बैठे पत्थर तोड़ रहे थे, तो उधर से गुजर रहे श्री रामकृष्ण देव जी ने उनसे पूछा, क्या कर रहे हो? एक बोला, अरे भाई पत्थर तोड़ रहा हूँ। उसके कहने में दुख था और बोझ था कि भला पत्थर तोड़ना आनंद की बात कैसे हो सकती है। वह उत्तर देकर फिर बुझे हुए मन से पत्थर तोड़ने लगा। तब श्री परमहंस देव की ओर देखते हुए दूसरे श्रमिक ने कहा, बाबा यह तो रोजी रोटी है, मैं तो बस अपनी आजीविका कमा रहा हूँ। उसने जो कहा वो भी ठीक बात थी। वो दूसरा मजदूर पहले मजदूर के जितना दुखी तो नहीं था, लेकिन आनंद की कोई झलक उसकी आंखों में नहीं थी। बात भी सही है, आजीविका कमाना भी एक काम है, उसमें आनंद की अनुभूति कैसे हो सकती है। तो तीसरा जो मजदूर था, यूं तो वो हाथों से पत्थर तोड़ रहा था, पर उसके होठों पर गीत के स्वर फूट रहे थे। मन भजलो आमर काली पद नील कमले। उसने गीत को रोककर परमहंस देव जी को जवाब दिया कि बाबा मैं तो माँ का घर बना रहा हूँ। तीसरे मजदूर की आंखों में चमक थी, हृदय में माँ जगदम्बा के प्रति भक्ति हिलोरे ले रही थी। निश्चय ही माँ का मंदिर बनाना कितना सौभाग्यपूर्ण है।
इससे बढ़कर आनंद भला और क्या हो सकता है। इन तीनों मजदूरों की बात सुनकर परमहंस देव जी भाव समाधि में डूब गए कि सचमुच जीवन तो वही है, पर दृष्टिकोण भिन्न होने से सब कुछ बदल जाता है। दृष्टिकोण के भेद से तो फूल कांटे बन जाते हैं और कांटे फूल बन जाते हैं। आनंद अनुभव करने का दृष्टिकोण जिसने पा लिया, उसके जीवन में तो आनंद के अलावा और कुछ रह ही नहीं जाता। जीवन का आनंद किसी वस्तु या परिस्थिति में नहीं, बल्कि जीने वाले के दृष्टिकोण में है, स्वयं अपने आप में है। क्या हमको मिला है उसमें नहीं, बल्कि कैसे हम उसे अनुभव करते हैं, किस तरह से उसे लेते हैं उसमें है। यही वजह है कि एक ही वस्तु या परिस्थिति दो भिन्न दृष्टिकोण के व्यक्तियों के लिए अलग अलग अर्थ रखती है। एक को उसमें आनंद की अनुभूति होती है तो दूसरे को विषाद की। साध संगत जी, एक कौवा मांस का बड़ा सा टुकड़ा लिए हुए उड़ रहा था। तभी बाजों के झुंड ने उस कोए का पीछा करना शुरू कर दिया। कौवा तो डर गया। वो बाजों से बचने के लिए और ऊंचा उड़ने लगा, लेकिन बेचारा कौवा उन ताकतवर बाजों से पीछा नहीं छुड़ा पाया। तभी एक गरुड़ ने कौवे की ये दुर्दशा देखी तो करीब आकर उसको पूछा, मित्र तुम बहुत परेशान लग रहे हो। कौवा रोते हुए बोला, ये बाजों का पूरा झुंड मुझे मारने के लिए मेरे पीछे पड़ा है। गरुड़ हंसते हुए बोला, वो तुम्हें मारने के लिए नहीं, बल्कि तुम्हारे मुंह में जो मांस का टुकड़ा है उसके पीछे है। जिस मांस के टुकड़े को तुमने अपनी चोंच में कसकर पकड़ा है, इसे छोड़ दो और देखो क्या होता है। अब उस कौवे ने गरुड़ की सलाह मानकर मांस का टुकड़ा अपनी चोंच से गिरा दिया। फौरन बाजों का पूरा झुंड गिरते हुए उस मांस के टुकड़े के पीछे लग गया तो कौवे ने राहत की सांस ली। गरुड़ ने कौवे को समझाया कि दुख दर्द केवल तब तक रहते हैं जब तक हम इसे पकड़े रहते हैं। कारण जानकर उस चीज से, उस रिश्ते से अपना मोह छोड़ देने से हमारे सारे दुख, हमारी सारी पीड़ाएं उसी समय समाप्त हो जाएंगी। कौवा नतमस्तक होकर बोला, आपकी बुद्धिमानी भरी सलाह के लिए धन्यवाद। साध संगत जी, हम रिश्तों को या कीमती चीज़ों को अपना समझते हैं और हमेशा इनका बोझा ढोते रहते हैं, लेकिन संत जन हमें समझाते हैं कि हम तो खाली हाथ दुनिया में आए थे और यहाँ से जाते समय भी खाली हाथ ही जाएंगे। जिस शरीर से आज हमें इतना ज़्यादा प्यार है, हमारी मौत के बाद कुछ अंगों को दान कर दिया जाएगा और बाकी का शरीर अग्नि के हवाले कर दिया जाएगा। इसीलिए जीवन की यात्रा के बोझ को कम करें। आप जीवन को कैसे देखते हैं ये तो आपके दृष्टिकोण पर निर्भर करता है। आप जब बोझ कम करते हैं तो फूलों की तरह सुगंधित और प्रकाशित बन जाते हैं। एक समय की बात है, एक गांव में एक धार्मिक व्यक्ति रहता था। कई उसे संत मानते थे और कई उसे पागल समझते थे। बच्चे उसे खिलौना बाबा कहते थे क्योंकि वो उनको खिलौने और मिठाइयाँ देता था। एक उत्तम भिक्षुक की भांति वो उतना ही दान लेता था जितना उसे एक दिन के लिए चाहिए होता था। वो कृतज्ञता से सब स्वीकार कर लेता था, चाहे वो वस्तु हो, चावल हो, रोटी हो या सब्जी। उसने ना तो कभी धन मांगा और ना ही कभी धन स्वीकार किया। वह संतुष्ट लगता था, किंतु वह भोजन के साथ खिलौने और मिठाइयाँ देने की मांग करता था। जो उसका आदर करते थे वो कभी कभी उसे भोजन के साथ खिलौने और मिठाइयाँ दे देते थे। वह भिक्षुक उन चीज़ों को एक बड़े थैले में डाल देता और गांवों के बच्चों में बांट देता। वो सबके साथ उदारता का व्यवहार करता और उसकी उपस्थिति में एक दिव्यता झलकती थी। परंतु अब तक कोई ये समझ नहीं पाया था कि अगर वो इतना बड़ा ज्ञानी है तो इतना बड़ा झोला लेकर वो क्यों घूमता है। कुछ लोग हैरान थे कि अगर ये इतना ही बड़ा आत्मज्ञानी है तो ये गंदे कपड़ों में भारी थैला उठाए एक परिश्रमी के जैसे खिलौनों को बच्चों में बांटने के लिए क्यों मारा मारा फिरता है, बजाय इसके कि वो उपदेश दे, अच्छाइयों को बढ़ावा दे और अच्छे अच्छे श्लोक बोले। एक दिन चालीस की आयु वाले कुछ व्यक्तियों के समूह ने, जो कि बरगद के पेड़ के नीचे बैठकर ताश खेल रहे थे, जाकर उस साधु को रोक लिया और व्यंग्य करते हुए बोले, कृपया हमें भी कुछ ज्ञान प्रदान करें ताकि हमें भी आत्मा का कुछ बोध हो। हमें यकीन है कि आपके इस बड़े से झोले में अवश्य ही वेद हैं। साधु ने अपना थैला जमीन पर गिरा दिया। यही है, उसने कहा, यही आत्मा का बोध है। अब मैंने आपको समस्त वेदों का सार बता दिया है। उन लोगों ने सोचा कि उनका उस साधु को पागल समझने का शक सही निकला, परंतु उनमें से एक व्यक्ति कुछ बुद्धिमान था। उसने कहा, इसका क्या मतलब है? एक थैले के गिरने से वेदों के सार का क्या अभिप्राय है? साधु बोला, ये थैला जिसे मैं उठाए जा रहा हूँ एक बहुत बड़ा भार है। अब मैंने इसे गिरा दिया, अब मैं आजाद हूँ। सब कुछ यही है, आप भी अपना थैला गिरा दो, व्यर्थ के भार को उठाकर मत जियो। समूह उसके लिए श्रद्धा से पूर्ण हो गया और उनमें से एक बोला, अगर सब कुछ यही है तो फिर अगला चरण क्या है? साधु ने अपना झोला फिर उठाया और उसे कंधे पर संभालते हुए बोला, मैं कोई भार नहीं ले जा रहा, मैं तो केवल बच्चों के लिए खिलौनों से भरा थैला ले जा रहा हूँ। मेरे पास उनकी खुशी तथा आनंद का सामान है। यह आपकी जागरूकता और दृष्टिकोण पर निर्भर करता है कि आप इसको भार मानते हैं अथवा अपना धर्म। यह कहकर वो साधु अपने रास्ते चला गया। साध संगत जी, भावनाओं की कोई व्याख्या नहीं होती और उनको प्रत्यक्ष रूप देना तो और भी मुश्किल है। अपनी नकारात्मक भावनाओं को ख़त्म कर दो, अपनी चिंताओं से भरे हुए थैले को खाली कर दो, अपने आप को पहचानो और आज़ाद रूप में जियो और अभी शुरुआत करो, कोई बहाना मत बनाओ और अपनी यात्रा जीवन की और सरल बना लो। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.